जितनी भी SIM card आप use कर रहे हैं आपको आपके अधार card से link कराना है और यह जो linking process ही है February 2018 के पहले कराना है लेकिन रुको रुको बहुत सारी असी बाते हैं जो आपको जानना जरूरी है जितनी भी बहुत सारी मैंने बाते इस वीडियो में बताई है इसको हमको जादा से जादा फैलाना है क्योंकि FAP 2018 के बाद आपके SIM हो जाएगी बंद सबसे पहली बात तो यह है कि Indian government ने एक initiative निकाला है इसमें बोला है कि पुराने जितने customer हैं जितने लोगों की SIM card चल रही है उन सबको अपके अधार card को आपके SIM card से link कराना है लेकिन यहाँ पे आप लोग सोचते हो कि बहुत जब मैंने अधार card बनवाया था तब मैंने एक OTP होते हैं अधार card के transactions होते हैं उन सबकी detail आपको उस particular number पे आती है so घुमा फिरा के उस अधार card के अंदर आपने SIM card के number दिया हुआ है और अब जो initiative government ने निकाला है वो यह है कि आपने जितनी भी आपके SIM card चल रही है आपको SIM card के अंधर आपका अधार card link करना है so guys अब हो स data का हो idea का हो BSNL का हो तो इनके पास आपकी SIM card लेके जाना है और आपका अधार card भी लेके जाना है यह लोग क्या करेंगे पहले तो आपका SIM card आप दोगे उनको उसका mobile number एंटर करेंगे उनके system में तो उसी particular number पे OTP आएगा ऐसा नहीं है कि जो अधार card में mobile number पे OTP आएगा जो भी SIM card आप लेके जा रहे हैं जिसमें भी आपको अधार card enter करवाना है जुड़वाना है उसी के उपर वो OTP आएगा OTP डालने के बाद वो मांगेगा आपके अधार card number आप उनको अधार का number दे देंगे उसके बाद आपकी fingerprint वो मांगेगा तो उस अधार से वो biometric fingerprint जो है दिया होगा उनको लेकिन अगर बहुत पहले आपने जियो की SIM ली होगी जब आपको fingerprint नहीं मांगा होगा जियो ने उसने एक अधार card की जगा और कुछ मांगा होगा documents या अपने अधार card की copy दी होगी आपके किसी भी operator को तो जहां भी जो भी आपने SIM ली होगी अगर आपन आपको वापस से verification कराना है आपकी SIM card का और ये सारी process आपको करना है February 2018 के पहले अब आप बोलोग यार इत्ती process क्यों करवा रही है government तो देखो government एक identity चारही है अधार number तो बस वो अधार number डाले आपके सारे bank account आपकी सारी SIM card आपकी सारी चीज़े जो जो आपने करी हुई है दुनिया में सारी चीज़ वो एक बस अधार card number डालने से आ जाए आपकी even location भी वो पता लगा पाएंगे से वो अधार card से क्योंकि उस अधार card को आप SIM से जो है वो map कराएंगे और SIM card से आपकी बिलकुर real time location देख सकेंगे तो गुमा विरा के आपको अच्छे सा track कर पाएं तो बस एक unique verification code बोल सकते हो यह unique index बनाना चारी है कि बस वो अधार card number डाले और आपकी सारी detail पूरे हिंदोस्तान में किसी की भी एक अधार card number डालने से उसकी सारी चीज़े उसने क्या-क्या return भरी है क्या-क्या उसने mobile phones लिये हैं क्या-क्या उसने सारी चीज़े करी हैं सब क भी आपका कोई doubt ही है mapping से related तो आप नीचे comment करिए मैं उसका reply जरूर दूँगा so I hope you like this video thank you